नमस्कार मैं ब्रिज मोहन सूरी, मोटिवेशनल स्पीकर, साइंग रन्त राइटर, रेड़ बुक एक्सपर्ट, स्वागत कर रहा हूँ आपके इस चैनल में चैनल जिसका नाम है ब्रिज ब्रिज मोहन सूरी, यूट्यूब पर यदि आप टाइप करेंगे ब्रिज मोहन सूरी तो ये चैनल खुल जाता है, इस चैनल में आप बहुत कुछ देख सकते हैं, आज मैं आपके लिए एक निया विशे लेकर हाजिर हूँ, तो आईए शुरू करते हैं आज का निया विशे 22 फरवरी 2019 का उपाय बताने जा रहा हूँ, 22 फरवरी 2019 को आपने क्या करना है, एक मिट्टी का बरतन इतना सा ले लीजिए और उसमें धही डाल दीजिए, इतना सा बरतन मिट्टी का लीजिए, उसमें धही डाल दीजिए, और ये बरतन कहीं ऐसे स्थान पर रख दीजिए, जहां पर पक्षी वगराई से खा सकें बस आपका ये उपए इतना ही है अब बहुत सारे लोग पूचेंगे कि वही हमारे यहां पक्षी नहीं आते हैं तो आप सीधे सीधे दही दान कर दीजी मिटी के बरतर में मत डालिए दही किसी मंदिर गुर्धवर लंगर में दे दीजी अब बहुत सारे कहेंगे मंदिर गुर्धवर भी नहीं है तो जल परवा कर दीजी जल परवा भी नहीं कर सकते तो व्रिख्ष के पास ब्खेर दीजी अब इतने option में से कोई एक option चुन लीजिए सब से best option है मिट्टी के बर्तन में डाल कर कहीं रख दीजिए जहां पर पक्षी से खा सकें इससे आपके प्रेम में बहुत बड़ोतरी होगी जो लोग कहते हैं पती प्रेम नहीं करते हैं बचे प्रेम नहीं करते हैं हमारा प्रेमी प्रेम नहीं करता है तो मैं करता हूँ आज का उपाय कीजिए सभी आपसे प्रेम करेंगे बहुत प्रेम मिलेगा आज का जो यह टोटका है यह बहुत लाब देता है आप जानते हैं मैं प्रति दिन एक उपाय बताता हूँ यह उपाय आपकी कोई भी राशी है आपका कोई सी राशी चल रही है किसी पर कौन सा ग्रह चल रहा है कौन सी महादशा चल रही है कौन सी अंतरदशा चल रही है इसका कोई विचार नहीं है ये जो मैंने उपाए बनाए होते हैं ये गोच्र राशी ग्रहों को देखते हुए सयुक्त रूप से बनाए होते हैं जो आपको ला मिले और संकलब करे कि मैं जो यह उपाय करने जा रही हूं या करने जा रहा हूं इसका फल फला फला व्यक्ति को मिले या मेरे पूरे परिवार को मिले और फिर जल्ला से जमीन पर गिरा दें तो इसका लाब पूरे परिवार को मिलेगा यानि यह ऐसे टोटकी हैं ऐसे उपाय वनिये चाहते हैं, जो आपका बहुत उधार कर सकते हैं। इनको आम मत समझिये। मैं प्रति दिन बता रहा हूँ। प्रति दिन मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए मेरी इच्छा ये है कि आप खुश है , मेरी इच्छा ये है आपके घर में बहुत सरा धन आए मेरी इच्छा ये है कि यदि आपके पती, आपका बेटा, आपकी माँ, आपके पिता कोई भी आपसे नराज है तो मिलन हो जाए मैं ये चाहता हूँ आपका करजा उतर जाए मैं ये चाहता हूँ, आपका अपना मकान हो, मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी दुख आपके पास ना आए, तो इसलिए नए-नए टोटके, नए-नए उपए डूंड कर लाता रहता हूँ, तो आप कीजिए, दिल से कीजिए, वैसे आपको बता दू कि यदि कोई प्रबल समस्या हो जैसे कुछ लोगों के बच्चा नहीं होता है, क्यों नहीं होता है, अब जनम कुडली में यदि पांचवे घर में राहू बैठे हैं और बहुत शक्ती लेकर बैठे हैं, तो बेटे की प्रबलम आएगी, प्रंतु उसका उपाय क्या है, पती पतनी की दुबारा शादी करवा दीजिए, बच्चा हो जाएगा, आप सभी मत करना शुरू कर देना ये, ये देखना पड़ता है जनम पत्री में, अलग-अलग उपाय होते हैं, तो जनम पत्री में परतेक समस्या का हल चिपा हुआ है, सिरफ डूढने की वशक्ता है, हम डूढते हैं, फिर आपको हल बताते हैं, कई बर होता है, बहुत प्रबल योग है, वो योग कारे नहीं करता है, जब उस योग में कारे होता है, तो सब कुछ होना लगता है, यानि योग है योग ने आपको विदेश बेज दिया आप वो एक्टिवेट नहीं है आप विदेश गए वहाँ कामयाब नहीं हो रहे है परन्तु जैसे ही योग एक्टिवेट हुआ आप कामयाब हो गए तो ये सब कुछ जनम पत्री में होता है प्रन्तु ये जो टोटके हैं बहुत एहम होते हैं इनको कीजिए जितना कर सकते हैं कीजिए किसी दिन नहीं भी कर पाते तो कोई प्राब्लम नहीं है प्रतु कोशिश कीजिए प्रति दिन कीजिए और यादा से यादा शेर भी कीजिए जैसे चक्रवती व्याज होते हैं मूलदन फिर उसके उपर व्याज लगता है फिर चक्रवती व्याज लगता है ऐसे जब आप लोगों को शेर करते हैं और वो देखकर उपाय करते हैं उनको लाब मिलता है तो जो पुन्य प्रापत होता है उसका हिसा आपको भी मिलता है तो इस प्रकार आप लाब ले सकते हैं इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए मैं ब्रिज मौन सूरी आप से इजाज़त चाहता हूँ यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं एक बार ही करना होता है तो हमारे वीडियो की नोटिफकेशन आपको लगातार मिलती रहती है यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो वटसेप पर कर सकते हैं परन्तु जवाब आपको पांच ये छे दिन के बाद ही मिलेगा यदि आप जनम पत्री दिखाना चाहते हैं तो आप WhatsApp पर पूछ सकते हैं इसके लिए हमफीस लेते हैं जो हम गरीबों के कारों में master दिया रखिएगा कि जब आप जनम पत्री भीजते हैं तो हम देखते हैं यदि उसमें कोई योग है तो समय लग जाता है यदि योग नहीं है तो फिर इमिजेटली उसका हम आपको बता देते हैं परनतो यदि योग है तो अच्छे ढंग से देख कर ही बताते हैं परनतो जनम पत्री देखने में चार यां पाँच दिन लग जाते हैं और उसके बाद फिर आपको बताया जाता है यदि उसमें योग है तो समय लगेगा या आपको नोटिफकेशन बेज दी जाती है कि समय लगेगा आप जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे ग्रहे होते हैं आप ये भी जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे योग होते हैं आपने देखा होगा बहुत सरे लोग विदेश में जाकर भी सेट नहीं हो पाते हैं बहुत सारे लोगों को बच्चा नहीं होता है, बहुत सारे लोगों का काम नहीं चलता है, बहुत सारे लोगों को करजा रहता है, रोगी रहता है, क्यों रहते हैं, इन सब का समादान हमारी जनम पत्री में होता है, जब हम जनम पत्री देखकर उपाए डूनते हैं और आप ल इतने लोग इसको देखेंगे उसका लाब आपको भी मिलेगा तो मुझे इजाज़त दीजिए नमस्कार खुश रहिए और अपना द्यान रखिए